यह तीन जनरेशन M2DICR SLX Power Plus SLX BS6 Optional मतलब यह दो SLX है B6 बोल सकते हैं यह Optional है तो आज हम इसी का फ्यूज बॉक्स बताएंगे अल्रेडी मैंने इसका और इसका बता दिया है तो आई बटन पर मिल जाएगा तो आज हम इस BS6 Optional या कुल मिलाके न्यू BS6 बॉलेरो के फ्यूज बॉक्स के बारे में बात करेंगे इसमें दो ही हैं हमारे में तीन रहते हैं एक को पॉस सब्सक्राइब मतलब सब्सक्राइब मज़स दिए ये हमारे मिलेगा और power plus में आपको यहां पर मिलेगा यह गलोब प्लक का रिले है इसमें दिया हुआ है पिक हमारे में इस्यूट का रिले अंदर फिट है यहां पर लेकिन इसमें पूरे रिले यहां यह भाहर पर फिट कर दिये सबसे पहले यह देखो आप यह करें है दैन फ्यूल पंप का रिले है इसमें छोटे रिले थार्ड आपका एसी कंपरेसर रिले मतलब यह क्लच का रिले यह तभी इंगेज होता है और इसी से यह जब इंगेज होता तभी आपका फ्याट अगर आपका हीटिंग पर है तो डबल स्वीड पर नहीं इतनी हीटिंग है तो स्लो स्पीड पर रन करता है उसके बाद चौथा नमबर आपका सियार का मतलब होता है सेलेक्टिव कैटलेटिक रेडेक्ट यह किसमें आता है यह आपकी यूरिया में आता है डीजल अग्जॉस्ट अगर आपके में डीएफ का साइन आ रहा है आपका मोटर काम नहीं कर रहा है इंजक्टर काम नहीं कर रहा है या स्कैनर में दिखा रहा है तो चैक करने से पहले आपको जलौmor करना है HCR का रिले भी है और फ्यूज भी है अभी मैंने आपको रिले दिखाया आगे चलके आप फ्यूज भी देखोगे यह वाला आपका लो बीम है यह वाला हाई बीम है के बाद यह आपका फॉग लैंप है जिसमें फॉग लैंप है उसमें काम करेगा जिसमें नहीं है तो इनकी कीमत काफी ज्यादा होती यह 10 रुपए यह करीब 100 रुपए 50 रुपए इनके भी क्वालिटी आती है तो यह फैन का रिले है अगर आपके फैन नहीं चलता भी सिक्स में तो सबसे पहले यह देखें इसको देखेंगे तो यह जो हमारे में बैटरी के टर्मिलिल्स होते ह है दो टाइप मतलब एक ही बैटरी से दो कनेक्शन जाते है उसके लिए अलग-अलग फ्यूज दे दिया जाता है तो यह बैटरी टू का है और उसके बाद यह गलो प्लग का है फ्यूज आपकी रिले भी होती है फ्यूज भी होते है तैन स्टार्ट सॉलनाइट जो भी तो भी यह बताता है उसके बाद यह पूम्स का है उसके बाद यह फीड़ मतलब ये पीछे वाला जो पंपर नहीं चलता वह उसका उसके बाद जो ac blower का अपका रिले है यह आपकी एर पृजय से मतलब अगर कोई भी फ्यूज निकल जाता है ता आप इसका यूज का संब यह आपका एसी ब्लोबर का रिले है उसके बाद यह पाइन लो और यह फैन हाई नहीं पितलब आपकी आगर एक ही हाई नहीं चल ला है तो आपको इसको चेंज करना होगा लो नहीं काम कर रहा है तो आपको इसको चेंज करना बार्टर पम्पप का है उसके वाद आपका यह सेंसर का कम अहब् engines ये आपका इस ही का है ये आपना इस्यू को है जैसे हम्हे दो संधाइट पर दो ाइन कोई प्राब्लम आती है दो इन दोनों को जरूर चेक करें इन दोनों इस्को नहीं Bis तो यहां के फ्यूज तो मैंने आपको सभी बता आपका सेकंडरी फ्यूज ध्यान देएगा यह स्टेरिंग के बाजू में यहां पर होता है और इसका यह कवर होता है यह ऐसे फिट रहता है सुरवात में आपको निकालने में दिक्कत होगी पर घबराएगे निए थोड़ा सा टाइट रहता है तो आपको यह ऐसे यहां पर हलका से इसको ऐसे खीचना है और यह निकल आएगा चलिए अभी इस फ्यूज के बारे में हम जानेंगे य यह बाला फिर फांच एंपियर का है इस प्ले का है मॉडूल डिस्प्ले मतलब जो आपका मॉडम है वहां पर लगा और यह इनका डिस्प्ले उसके बाद यह आपको तु दिख रहा है यह एक्षर में 20 है 20 है 20 है उपर नीचे जोड़ दिया जाता है नीचे आपको यह जित पर इसमें महिंद्रा बोलता है MBFM मतलब महिंद्रा बॉडी फंक्शन मेडूल जो आपका सेंटर लॉक या रूप लाइट को कंट्रोल करता है इसमें अच्छा फंक्शन यह अगर आप जलाके रखेंगा अगर आप जलाके रखेंगा तो आपको दस यह पांच मिनिट का बैक अप फिर भी बंद हो जाएगा तो यह चीज अपने मॉडूल से जूड़ी पहले से बता दूँ इस मॉडूल जूड़ा है जिसे कहते हैं बी सीम जनली लोग लेंग महिंद् अगर उसकी बात करें कि जैसे हम लोगों में यह जो देख रहे आप M2DICR है पावर प्लस हाती थी 500 CC वाली जो आपका ही इंजन है अगर BS6 है आपके पास उन कुछ लोग रिलेट कर पाएंगे तो हमारे में क्या होता था अगर हमको नॉर्मल AC ON करना है तो हमारे में तीन र लिटर कीृणि उस पर भी बाईपर दिया जाता था तो वह एक रिले होगई उसके बाद थर्म अंपुली ठीवायर यूज किया जाता था हमारे में ठर्म र Impl favor उच करने के बाद फिर वह थर्म allt 5 पायर जाता था एक अलग Carry cardboard रिले में थर्मो एमप्रिवायर में वहां से वो connection उठा के आपकी issue को देता था issue जब पाता था उससे negative निगेटिव उठा के वो देता था दूसरी रिले को किसको आपके compressor relay को जो आपने आगे देखा था compressor relay जब on होता था तब आपका कंडेंसर फैन रिले आना होता था ऐसे करके मारे में तीन है पर आपने देखा होगा कि आपके में वह फ्रेंट वाले में से फेकी है तो यह जो इतनी जादा स्रीज जूड़ी है वह MBFM के अंदर आ गई है पहले हमारे में रूप लैंप का अलग सफ्यूज देता था अभी न से आन आफ करते रहो कोई मतलब नहीं है किसी भी राइट से चुक्कि अब मेडूल में सलेक्ट हो गया मतलब एक मेडूल के अंदर पूरी फंक्शनालिटी जूड़ गई है तो जब आफ करते हो या लॉक करते हो गाड़ी तो जो उस FM MBFM से जूड़ी चीज़ी है वह कंट्रोल मूड बी सीम जिसको बोलते हैं या तो वह काम करता होगा चांसे जीरो के बराबर क्योंकि यह काम आपका इस्यू करते हैं सबसे लास्ट वाला है इस्यू का उसके बाद इसी पर आई है यह 30 MPR का आपका पावर बिंडों के उसके बाद एक चीज आप ध्यान से द होता हीटर का हीटर का फीटर नहीं काम कर रहा है बाईस की बात नहीं कर रहे हो दोऑजार किस में इन्डillance हीटर की ऽिए और साथ में वहीं आपके टॉल बोल्ट सौकट की सुछच है वही आपका दिफ होगर की सुछच है अब ब्र नयदि जल दर थी अक लाइट नहीं जल देखिए reverse का भी दिया है, अगर आपकी optional नहीं रहेगी तो वो नहीं रहेगा इसमें, यह भी 10 ampere का है, उसके बाद आप देखेंगे, तो यह जो tailgate का है ABS, मतलब पीछे side का और यह आगे side का front का है, ABS, side mirror को इतना ज्यादा knowledge नहीं है, पर इसमें कुछ लिखा है, मैं जरूर इ ignition ABS का future करें, उसके बाद आता है ABS tail tail, यह मैंने तो चेक नहीं किया, गूगल पर ऐसे ही देख रहा था, भाई आपको बताना तो है, उन्होंने बता है कि idiot type का है, मतलब अपने आप यह जनले लगता है, उस time पर आपको यह fuse चेक करना होता है, यह main cluster का है, और उसके बाद फि आपको एक चीज़े बता दूँ कि जितने भी मैंने fuse दिखाएं आपको 5 amp, 15 amp, 20 amp, 30 amp, और बड़े वाले 60 amp, जब भी यह fuse हो, spare part में डले हो, तो वही fuse उठा के डालना है, पहली बाद, दूसरी बाद, हल्का फुलका नहीं डालिएगा, ना over डालिएगा, खास कर ECU से related जित हैं, तो over तो मट डालिए, जब तक current flow बराबर है, तो तो कोई दिक्कत नहीं चाहिए, आप कितना भी है भी डालो, पर जिस टाइम पर sorting होई ना, उस टाइम पर फ्यूज बचाते है, वैसे तो normal अगर सही है condition, तो आप 30 की जगह 5, 20 भी लगा दोगे, बहले वो उड़ता र देखा होगा ना, कुछ वीडियो में मैं चेहरा नहीं दिखा रहा हो, इसी कारण से, अभी हमारे हैं थोड़ा सा restriction है, कि आप इतने दिन तक यह नहीं कर सकते हैं, तो मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में, आपको अगर एरो का देखना है, पावर प्लस का, या M2DICR का, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और आई बटन पर मैं अल्रेडि दे चुका हूँ, मैंने या इस वालें फ्यूज में आपको MPS नहीं बताएं, क्योंकि वो अल्रेडि आपको दिख रहे हैं, तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, थैन नवाद आप से, करदो, चुका हूँ, मैंने अपको दोने आपको दोना और ऱ coal को दोना तोheen।